हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Noodle spring rolls, जो कि बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाएंगे, शायद उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और इसके साथ जो हम चटनियाँ यूज़ कर रहे हैं, ये घर की बनी हुई चटनियाँ हैं। इनके कार्ड्स आपको वीडियो के एंड में दे देंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं कि ये सारी चटनी हमने कैसे बनाई है। तो spring rolls बनाने के लिए सबसे पहले तो हमने शीट्स बनानी है। शीट्स हमने घर पर पहले से ही बना कर रखी है और इसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। इसका कार्ड भी आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा, वहाँ क्लिक करके आप देख सकते हैं कि शीट्स हमने किस तरह से बनाई है। तो spring roll sheets मेन चीज़ है इसमें। साथ में हमने सब्जियाँ काट ली है, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, प्याज और कुछ हमारे पास कलरफुल शिमला मिर्च पड़ी हुई थी, वो भी हम यूज़ में यूज़ करेंगे। अब हमने एक मैगी का पैकेट ले लिया है। इसमें मसाला यूज़ नहीं करना है मैगी का, ओनली मैगी करनी है। उबले हुए पानी में इसमें डाल देना है और इसे दो से तीन मिनट तक बॉईल करना है, ज़्यादा नहीं करना है। हल्का सा ऑयल डाल दिया है इसमें हमने और बॉयल बस दो से तीन मिनट तक करना है, ज़्यादा नहीं। उसके बाद जो है इसे चेक कर लीजिए और निकाल दीजिए, मतलब पानी इसका अलग कर लीजिए। छान लिया है हमने। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर मिक्स कर लेंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं और इसे साइड कर लेंगे। तो चलिए स्प्रिंग रोल का मसाला बनाना रेडी करते हैं। तो थोड़ा सा दो चम्मच से भी कम हमने ऑयल डाल दिया है एक कढ़ाई में। फाइन चॉप किया हुआ दो चम्मच अदरक डाला है और दो चम्मच लहसुन डाला है, दो छोटे चम्मच, और दो हरी मिर्ची काट कर डाली है। जो इसमें आप अदरक, लहसुन, हरी मिर्च करेंगे वो बिल्कुल बारीक काट कर यूज़ कीजिएगा। और इसमें हमने एक बड़े साइज़ का प्याज लच्छे में काट कर डाल दिया है, इस तरह से बारीक बारीक काटा है। ये सारा काम आपको हाई फ्लेम पर करना है, ध्यान रखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल हाई पे रखिएगा। इसमें शिमला मिर्च डाल दी है, गाजर डाल दी है, कुछ कलरफुल शिमला मिर्च थी वो भी हमने इसमें डाल दी है। आपके पास कलरफुल नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हरी वाली यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी है। अब हम इसमें पत्ता गोभी डाल देंगे, बिल्कुल पतली पतली बारीक काट कर। आधी छोटी चम्मच नमक डाल दिया है, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है और इसमें कोई ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं। हाई फ्लेम पर इन सब्जियों को हमने एक से दो मिनट तक पका लेना है। तो ये देखिए सब्जियां हमारी हाई फ्लेम पर पक चुकी है। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है सब्जियों को, मतलब sixty two seventy percent ही कुक होनी चाहिए आपकी सब्जियाँ। तो ये देखिए हमारी सब्जियाँ जो है sixty to seventy percent cook हो चुकी है। दो बूंद हमने इसमें ओनली टू ड्रॉप्स, ज़्यादा नहीं, सोया सॉस डाल दी है, ज़्यादा नहीं डालिएगा। बस अब हम इसमें डाल देंगे नूडल्स, जो मैगी नूडल्स हमने रखे हैं। बस अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ा चाहे तो आप इसे काट कर छोटा भी कर सकते हैं। नूडल्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम हमारी बिल्कुल हाई पर है, हाई फ्लेम पर ही ये बनेगा तो उसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब इसमें हम जो है थोड़ा सा शेज़वान सॉस डाल रहे हैं। इसकी रेसिपी भी हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं ये हमने कैसे बनाया है। और यदि आपके पास नहीं है तो आप इसमें टमाटो केचप भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए मैगी नूडल्स बनकर रेडी है हमारे। अब इसे हमने ठंडा होने देना है फिल करने से पहले। तो ठंडा होने के बाद ही हम फिल करेंगे अपने spring rolls को।
इसे निकाल देते हैं, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। अब जो हमने शीट्स भी बना कर रखी है उसके लिए एक पेस्ट बनाना है। तो हमने थोड़ा सा मैदा लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा गोंद बन गया एक तरह से glue. Spring roll sheets ready है हमारी। इस पर डाल देंगे हम ये नूडल वाला मसाला। ये देखिए, शीट्स बनाना बहुत ही आसान होता है। इसकी रेसिपी ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है। ये देखिए, इसके बीच डाल दिया है। अब हमने इस तरह से फोल्ड करना है, इसे आप ध्यान से देखिएगा। दोनों साइड से ऐसे फोल्ड कर देंगे और जो हमने गोंद ग्लू बना रखा है मैदे और पानी का, उसे इस तरह से लगा देंगे। इससे क्या होता है, ये अच्छे से चिपक जाएगा और जब हम तेल में फ्राई करेंगे तो ये खुलेगा नहीं। तो बस अच्छे से चिपका दिया है हमने। अब हमने इसे फोल्ड कर देना है इस तरह से, और फोल्ड करते ही ये अपने आप से अच्छे से चिपक जाएगा। तो इसी तरह से हमने दूसरा भी रेडी कर लेना है, सेम टू सेम। जो भी चीज़ें हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, स्प्रिंग रोल शीट्स या फिर जो भी लास्ट में चटनियाँ यूज़ करेंगे, उन सबकी कार्ड्स आपको वीडियो के एंड में मिल जाएंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्क्रीन पर लास्ट में कार्ड्स आएंगे, उसको क्लिक करके आप उन रेसिपीज़ को देख सकते हैं। तो बस इसे भी फोल्ड कर देंगे। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। सारे के सारे हमारे रेडी है। तो तेल को हमने ऑलरेडी गर्म कर लिया है। तेल को हाई फ्लेम पर गर्म करने के बाद जो है गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर लीजिएगा और इसमें अपने सारे स्प्रिंग रोल डाल देने हैं, जितने भी आपकी कढ़ाई या पैन में आते हैं उतने। और बस इसे गोल्डन ब्राउन होने तक, मतलब लाइट सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत तो है नहीं, क्योंकि इसके अंदर सब्जियां ऑलरेडी पहले से पकी हुई है। बस बाहर से ये क्रिस्पी होना चाहिए। तो बस लाइट सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसे निकाल देंगे और सेम इसी तरह से बाकी जो बचे हैं उन्हें भी फ्राई कर देंगे। तो आप देख पा रहे हो ना हमारी शीट्स कितनी पतली है, अंदर से सारी सब्जियां इसमें दिख रही है। इतनी पतली होनी चाहिए आपकी शीट्स। ये देखिए बनकर रेडी है। अब आपको एक अंदर से काट कर भी दिखाते हैं कि अंदर से ये कैसा बना है, क्योंकि अंदर से भी तो पता लगना चाहिए कि अंदर से ये कैसा बना है। ये देखिए अंदर से noodle spring rolls हमारे बनकर बिल्कुल रेडी है। घर के बने हुए हैं तो ज़्यादा मतलब घर में प्रॉपर तरीके से जो बनाया जाता है वो ज़्यादा हेल्दी होता है। इसके साथ चटनियाँ सर्व की हमने, लहसुन और लाल मिर्ची की चटनी, हरी चटनी और शेज़वान चटनी। इस सब के लिंक आपको यहाँ पर कार्ड्स मिल जाएंगे एंड में, आप उन पर क्लिक करके देख लीजिएगा। स्प्रिंग रोल शीट्स का कार्ड भी। तो आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.